नमस्कार दोस्तों मेरा ना कुछा है आप देखें युद्ट चैनल आई देखें आज की इस वीडियो में आपको मंठीटर की चाहिता से टाइब और उसके टर्मिनल रहे बाला है दोस्तों हमारे पास एक टांजिस्टर रखा है और यह टांजिस्टर का सिंबॉल आप देख रहे हैं यहां एक रिग यह टांजिस्टर की तरह बना हुआ है और यह इसका सिंबॉल है तो हम यह टांजिस्टर के बाले में जानेगे दिए टांजिस्टर की तीन फीले होता है जैसा कि आप देखें हैं वेस कलेकटर और एमिटर तो आज हम मल्टिमीटर की सहाथा से इसके टर्मिटरों की पहचान और इसके पहचान करें जैसा कि आप देख रहे हैं तो हमारे पस के मल्टी मिटर रखा हुआ है यहां मल्टी मिटर में आप देख रहे हैं कि अभी अब है हम इसे कbür नॉब मोब को इस तरह से एकषिक राम से करते हैं और आप देखा रहे हो इसमें उससे हम उससे हぇ तो जयासा है कि आप इस ट्राणजिस्टर में कुछ लिखा यह बीची पासो अर्ट आलिस का ट्रांजिस्टर है इसे हम इसकी फीनो को हम आज टेस्ट करेंगे और इसके ट्रिटोर्ब आनों कब बाता करेंग你看 तो रोज तो हम इसको यहां पे इस तरह से इंसर्ट करते हैं, यह वाला इस ताइप इसको पीछे साइड रखते हैं, तो हम इसे इस तरह से यहां पे इंसर्ट करते हैं, दोस्तो हम सबसे पहले यहां पे इसके ट्रांजिस्टर के टाइप का पता कर लेते हैं, हम सबसे पहले आप माल्की मेटर में देए हैं यहाँ पोई रीडिउन नहीं आदि ऊन्रार इसे चेंज कर देए हैं तो फर्स्ट फीन पर निगेटिव को रगते हैं आप देखें यहाँ बीधू आ रही है और हम तो यह निगेट क्या न थेरड को अनि पार प्लाम से quarantine 7 तो इस तरह जासे हमने उए और हाँ रिडूंग फिर स्परадц प्ला पर टेश्ट करते हैं तो यहां पर पी को अश्री न रहाई तो भेकार के तैस्ट है दोस्तों हम उस क्या टाइप पता Κर्शक्त सकते लिए नंतार आप एवäsident तो यह फर्स्ट पीन को यहां पर बन लिखते हैं नमबर के अधार पर टेस्ट करते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों हमने यहां पर एक टेबल बनाई है उसके आधार पर आप हम ट्राजिस्टर के टर्मिनों को टेस्ट करेंगे तो यह आप जैसा कि देख रहे हैं यह मर्टिमिटर की पॉजेट्व प्रॉब है इसको जिबन पर और यह निगेट्व प्रॉब है तो इसको टूब पर रखते हैं ट्राजिस्टर के तो जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों मर्टिमिटर में कोई रीडिंग नहीं आ रही है इसका मतलब बन मतलब ओपन लूप होता है तो हम इसे यहां नोट कर देते हैं अब हम अगली रीडिंग लेते हैं आप देख दोस्तों मर्टिमिटर में रीडिंग आ रही है तो अब हम दोस्तों इसे भी नोट कर लेते हैं 940 तो दोस्तों हम अगला टेस्ट करते हैं पॉजिटीव को बन पर और निगेटीव को थर्ड पर टेस्ट किया जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कोई रीडिंग नहीं आ रही है तो हम इसे नोट करते हैं दोस्तों अब हम सेकेंड टेस्ट करते हैं पॉजिटीव को थर्ड पर और और निगेटीव पर टेस्ट करते हैं तो यहाँ मल्ले में कोई रीडिंग नहीं आ रहे हैं उसे आम उपन लूप लिखते हैं अब हम अगला टेस्ट फिल नमबर 2 और फिल नमबर 3 से करते हैं जैसा कि आप देखने दो तो यहां 0.933 रीडिंग आ रही है तो इसे हम नोट करते हैं अब हम पिन 3 और फिल पिन 2 को टेस्ट करते हैं तो यहां कोई डिडिंग नहीं आ रही है हम इसे ओपन लुक लिखते हैं दोस्तो हमने यह टेबल तयार कर लिया है और आब हम अब रांजिस्टर को टर्मिनलो Gandhi पहचान करते हैं Ji कौन सा टर्मिनलber lesson है कौन सा टर्मिनलber साथ में one का टेस्ट किया है तो reading आई ए और two pin के साथ में three का टेस्ट किया है तो यह reading आई यह जैसा कि आप देख रहे हैं हमने two pin का test किया है इनके साथ में यह दोनों common है तो यह pin number two तो यह बेस कहलाईगी हम यहां पर लिखते हैं अब आप देखे हैं यहां पर हमने जो टेस्ट किया है प्रिन नमबर तू के साथ में बन का और पिन नमबर तू के साथ में थ्री का तो यहां सबसे ज्यादा रेडिंग पिन नमबर तू और बन का टेस्ट किया तो सबसे ज्या के साथ में 1 को test किया है तो यह reading आई कि इसलिए यह बेस बेस वेस कॉमन होता और इसलिए हम इस se emiter मांगते हैं यह emiter होता है अब तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमने फीन नमबर 2 के साथ में 3rd pin को test किया तो हमने यह reading आई आजर है आजये ऑजल आइे 940 आईए और ये सेकेंड आईए 933 तो आप देख रहे हैं ये सबसे ज्यादा है और ये उससे कम है तो कलेक्टर कम है तो ये कलेक्टर होगा तो दोस्तो हमने इस पिरकार से टेबल की साहता से मल्टिमिलर का टाइप और उसके टर्मिनलों की पहचान किये तो ये फर्फ पिन एमिटर, सेकेंड पिन बेस और थर्ड पिन कलेक्टर को बढर्शेट करती है अब हम दूसरे प्रकार से हम इसकी पहचान मल्टिमिलर की साहता से कैसे करते हैं ये बताते हैं तो जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पास से मल्टिमिलर है जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तो हमारे पास यह मल्किमीटर है मल्किमीटर में यहाँ पे PNP और NPN दिखा हुआ है इसलिए हम इसे इस लोग को PNP पर सेट करते हैं और फिर हम तेस्ट करते हैं यह होल्स हैं यहाँ यहाँ पे आ रही है अब हम इसे चेंज करके इंसर्ट करते हैं तो रीडिंग नहीं आ रही है तो दोस्तो हम इसे NPN पर सेट करते हैं तो दोस्तों हमने याप NPN पर सेट किया अब हम ट्रांजिस्टर को इस तरीके से घुमाते हैं और फिर इस पर इंसर्ट करते हैं यह आप देख रहे हैं यहाँ पर हमने इसे डाला और अब आप देख रहे हैं यहाँ पर मुटिमेटर पर रीडिंग आ रही है तो यह एक NPN प् प्रिकार का ट्रांजिस्टर है अब आप यह देख रहे होंगे कि यह पर इंस तरीके से प्रकार कर दिख कर दिये तो यह इस ट्रांजिस्टर का टाइप और टर्मिनल हमने इस तरीके से पता कर लिया दोस्तों, हमने 1T-1T-1T-1T ते राजिस्टर के प्रकार उसके टाइप के बारे में प्रेश्ट पीपिए आप इसी भी प्रकार के बारे में चान सकते। दोस्तों, अगले प्रिप्रमें अगले प्रॉक्तियसा तक तक की नास्तार।